नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज हम आपके लिए बहुती जवर्दत वीडियो लेकर आए हैं बस चुटकी भर नमक इसकी तागत जानकर हैरान हो जाएंगे आपको जीवन बर माला माल रखने के लिए काफी है एक चुटकी भर नमक जी हाँ दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में नमक के कुछ ऐसे ही खतरनाक और जबदस चोटकों के बारे में बताने वाले हैं जिनने अगर आप अपनाते हैं तो आपके जीवन से नकारतमकता हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और पैसो की तंगी का सामना आपको कभी भी नहीं करना पड़ेगा दोस्तो नमक के अंदर आकर्शन शक्ती के कारण घर में नकारतमक उर्जा का संचार होता है नमक के उपयोग से राहू और केतू के अशुप्रभाव भी नश्ट हो जाते हैं साथ ही इसका ठीक से उपयोग करने से घर परिव कर आप अपने घर में सुक समर्दी, शांती और धन वैवब में बड़ोतरी कर सकते हैं दोस्तो नमक पिसा हुआ भी होता है और साबुत भी होता है आपको पहले उपाय के लिए साबुत नमक का या फिर आपको कहें कि डली वाला नमक को एक लाल रंग के कपड़े में इसे आप अपने ओफिश के में गेट पर भी टांग सकते हैं नमक का यह उपाय करने से घर में या फिर ओफिश में किसी भी तरह की नेगेटिव एनरजी नहीं रहती है साथी घर में सकारतमक ऊर्जा का संचार होता है रात को सोने से पहले नमक के पाने से हाथ पर दोने से अच्छी नीद आती है। साथी राहू केतु का अगर कोई दुष प्रभाव है तो वे भी नश्ट हो जाता है। इसके लिए आपको एक चमच पिसा हुआ नमक लेना है और एक बालती पानी में से डाल कर अपने हाथ मुँ को अच्छे प्रकार से धो लेना है। साथी आपको ओम, ग्राम, ग्रीम, ग्रोम से राहूए नमह इस मंतर का जाब करना है। जितनी देर आप हाथ मुँ धोएंगे उतनी देर तक आप इस मंतर का जाब करते रहे। इस प्रकार से अपने हाथ और पैर को अच्छी तरह से धोने के बाद आपको एक और जहन नीद अच्छी आती है। वही पर आपकी कुंडली से राहू-केतु का जितना भी दूष प्रवाव है वे हमेशा के लिए नश्ट हो जाता है। अगर आप इस प्रकार के उपाय को हर रोज नहीं कर सकते हैं तो आप इसी हफ़ते में एक बार तो अवश्य करें। अगर आप इस उपाई को हफते में केवल एक ही बार करना चाहते हैं, तो आपके लिए सबसे उप्युक्त दिन है शनीवार, शनीवार को इस उपाई को अवश्य करें, वैसे तो इस उपाई को हर रोज ही करना चाहिए, अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, तो आपको एक बाल्टी पानी में थोड़ा सा नमक डाल कर उन्हें हफते में एक बार नमक वाले पानी से अवस्षे नहलाना चाहिए। इससे बच्चों को लगी हुई नजर और नजर के कारण होने वाले सभी पुरे और दुश परभाव बच्चों के उपर से नश्ट हो जाते हैं। रखने से राहू का नकारत्मक असर बिलकुल खतम हो जाता है और सकारत्मकता का प्रभाव आपके घर में रहता है। अगर आप यह उपाय कर रहे हैं तो आपको इसमें ध्यान रखना है कि आप परते एक हफते इस नमक को बदलते रहेंगे। अब पुराने नमक को अपने घर के टोईलेट में डाल देंगे। घर परिवार में आई दिन अगर कलेश और जगडे बने रहते हैं तो आप नमक के पाने से पूरे घर में पहुचा लगाएं। वास्तू सास्तर के मताविक इस उपाय को करने से घर में सकारतमक्ता का संचार होता है और घर के सदस्यों के बीच में प्रेम और सौधर बना रहता है। वहीं आपके घर में धनकी आवके सभी मार खुल जाते हैं। इस उपाय को अगर आप हरोज ना कर पाएं तो कम से कम मंगलवार के दिन अवश्य करें। नमक को दोस्तो कभी भी श्टील और लोहे के बने बरतनों में नहीं रखना चाहिए बलकि नमक को कांच के जार में भरकर रखना चाहिए। नहीं कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए दे में जादा धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें। जाए बजरंग बली।